हाय एवरीवन, जय माता दी। यह जानकारी विद्वान पंडितों और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दी जा रही है, इसे मानना न मानना आप पर निर्भर करता है। तो नवरात्रि का आज है चौथा दिन। नवरात्रि के चौथे दिन maakushmanda की पूजा की जाती है। माँ को पीले फल, फूल, वस्त्र, मिठाई और मालपुआ सबसे प्रिय हैं। आइए जानते हैं कि कैसे माँ दुर्गा के चौथे रूप का नाम कूष्मांडा पड़ा। नवरात्रि के चौथे दिन maakushmanda स्वरूप की पूजा होती है। maakushmanda अष्टभुजाओं वाली देवी हैं। मान्यता है कि नवरात्रि के चौथे दिन maakushmanda की पूजा करने वाले साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और भक्तों को सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। maakushmanda को लेकर ऐसी मान्यता है कि पढ़ने वाले छात्र यदि कूष्मांडा देवी की पूजा करें तो उनकी बुद्धि विवेक में वृद्धि होती है। दुर्गा माता के चौथे रूप में maakushmanda भक्तों को रोग शोक विनाश से मुक्त करके आयु, यश, बल और बुद्धि प्रदान करती हैं। आइए जानते हैं maakushmanda का नाम कैसे पड़ा। देवी कूष्मांडा को लेकर भगवती पुराण में बताया गया है कि मां दुर्गा के चौथे स्वरूप को देवी ने अपनी मन मुस्कान से ब्रह्मांड को उत्पन्न किया था, इसलिए इनका नाम कूष्मांडा पड़ा। माना जाता है कि जब सृष्टि के आरंभ से पहले चारों तरफ अंधेरा था, ऐसे में माँ ने अपनी हल्की सी हंसी से पूरे ब्रह्मांड की रचना की। वह सूरज के घेरे में रहती हैं और उन्हीं के अंदर इतनी शक्ति है कि वह सूरज की तपिश को भी सह सकती हैं। maakushmanda का स्वरूप दिव्य और अलौकिक माना गया है। maakushmanda शेर पर सवारी करते हुए प्रकट होती हैं। अष्टभुजाधारी माँ मस्तक पर रतन जड़ित मुकुट धारण किए हुए हैं, अत्यंत दिव्य रूप से सुशोभित हैं। maakushmanda ने आठ भुजाओं में कमंडल, कलश, कमल, सुदर्शन चक्र, गदा, धनुष, बाण और अक्षमाला धारण किया है। maakushmanda का प्रिय भोग। maakushmanda को मालपुए बहुत अधिक प्रिय हैं। मालपुए, दही, हलवे का भोग लगाना चाहिए। उनका पूजा मंत्र है ओम कूष्मांडाय नमः। ध्यान मंत्र है या देवी सर्वभूतेषु maakushmanda रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। maakushmanda की पूजा करने से, देवी कूष्मांडा की साधना और पूजा से आरोग्य की प्राप्ति होती है। देवी अपने भक्तों को हर संकट और विपदा से निकालकर सुख वैभव प्रदान करती हैं। माता के भक्तों में तेज और बल का संचार होता है, इन्हें किसी प्रकार का भय नहीं रहता। तो नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का पाठ जो करना चाहिए, चौथे नवरात्रि में पांचवा, छठा, सातवां और आठवां अध्याय पढ़ना चाहिए। तो पांचवें अध्याय से क्या होता है? पांचवें अध्याय के प्रभाव से हर प्रकार के भय का नाश होता है, चाहे वो भूत प्रेत की बाधा हो या फिर बुरे स्वप्न परेशान करते हों या व्यक्ति हर जगह से परेशान हो, तो पांचवें अध्याय के पाठ से इन सभी चीजों से मुक्ति मिलती है। छठे अध्याय से, इस अध्याय का पाठ करने से किसी प्रकार की तंत्र बाधा हटाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा आपको लगता है कि अगर आपके ऊपर जादू टोना किया गया है तो आपके परिवार को बांध दिया हो या राहु और केतु से आप पीड़ित हो तो छठवें अध्याय का पाठ इन सभी कष्टों से आपको मुक्ति दिलाता है। सातवां अध्याय, किसी भी विशेष कामना की पूर्ति के लिए सातवां अध्याय सर्वोत्तम है। अगर सच्चे और निर्मल दिल से माँ की पूजा की जाती है और सातवें अध्याय का पाठ किया जाता है तो व्यक्ति की कामना पूर्ति होती है। आठवां अध्याय, अगर आपका कोई प्रिय आपसे बिछुड़ गया है, कोई गुमशुदा है और आप उसे ढूंढ कर थक चुके हैं तो आठवें अध्याय का पाठ चमत्कारी फल प्रदान करता है। तो यह जानकारी विद्वानों ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार दी जा रही है, तो मानने से पहले आप सलाह ले सकते हैं। और वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो नवरात्रों से जुड़ी ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को कर लीजिए फटाफट से सब्सक्राइब। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपको नई वीडियो के साथ। जय माता दी, जय माता दी।